हेलो दोस्तों उन्नती कंपेटिशन क्लासिस में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है मैं हुमेश मैं अगेन आपके सामने लेकर आया हूं और रूस आउन स्पाटिंग एरर इन इंग्लिस ग्रामर इसके दो पार्ट मैंने अप्लोड कर दी हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है अगर आपका इंग्लिस का सेक्शन बहुत भीक है ग्रामर आपको अगर नहीं आती है और अगर आप एक्जाम देना चाहते हैं अपने फॉर्म बढ़ा है और देना को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और ये चैनल आपके लिए बहुत यूस्फूल साबीत होने वाला है लेकिन पढ़ते समय पैन और पेपर लेके बैठिए जो भी रूल आपको बताए जाए इस वीडियो में वो सब लिखिए और ऐसा ना करेंगे लिखने के बाद कॉपी पै करिए देखो क्या होता है पहली बात यह है कि सस्टी एक्जाम में बेसी कुश्ट्स आते हैं इंग्लीज के बहुत ही बेसिक ज्यादा टिपिकल जादिफिकल्ट कुश्ट्स नहीं आते ही जैसा कि बैंकिंग एक्जाम में आते हैं बहुत है जिसमें डी आप्शन आपको देगा नौ एरट का के बीचिवल छोटे से से सेंटेंस में ही बोलेगा एरट चाटो यह कौन सा पार्ट में एरर है फाइंड लेकिंग एक्जाम में क्याते हैं पांच ऑप्शन देता है ए बी सी डी इए अलगा एबी सीडी इन चार जो पार्ट होते हैं इनकी स्टेट्में बहुत लेंती होती है एक्जाम तो प्लीज इस वीडियो को देखिये ध्यान से आप खुद कहेंगे वाउ क्या कुश्च्च से मज़ा गया ठीक है तो बात बहुत अधिक हुई अगम बढ़ते हैं काम की और काम की और मतलब कुश्चन नमबर बन की ओर ठीक है पॉस करिए पैन पेपर लेके आई और इसको वीडियो को ध्यान से देखिए अगें रिपीट कर रहा हूं ठीक है नहीं लाए तो पॉस करिए लाइए पैन पेपर यह रहा है कुश्चन नमबर बन जो पूछा गया है कि इससी में कितनी बार पूछा गया है उसका मैंने आपक पॉइटरीज इन माई बुक इसमें से पूछ रहा है कि कौन से पार्ट में रीड इच सेंटेंस तो फाइंड आउट क्या एरर अगर कोई एरर है तो वो छाटी अगर नहीं है किसी पार्ट में तो आप अपना आंसल आगे आए एक्जाम में डी नौ एरर ठीक है देखिए क क्या होता है मैं आपको कुछ गढ़ा हूं देखो पॉइटरीज कभी बहुवचर में नहीं होती बहुवचर में नहीं लिखी आते ठीक है इसका मतलब क्या होता देखो पॉइटरी जो होती है P O E T R Y जो हम बोलते हैं इसका मतलब खुदी होता है number of poem मतलब कवीताओ का समू और इसको हम simple poetry बोलते हैं ना कि कभी poetry हम इसको plural नहीं बनाते कभी अगर बनाते हैं या कहीं पर दिया गया है poetry लिखा हुआ तो समझ जाए कि उसी पार्ट में error है अगर आपका English grammar के जो rules हैं अगर आपको पता होते हैं तब तुरुन करते हैं हाँ भी पार्ट में error है चलो इ देखें जिसके भी English grammar काफी सही है तो वो इस वीडियो को attempt करें ध्यान से वीडियो को पास्ट करें अपना answer टैली करें मेरे answer से क्या आता है ठीक है इस तरह से आप अपने practice भी आपकी और आपके जो rules है वो revise हो जाएंगे आपका confidence बढ़ेगा ठीक है देखें पाइट्रिस क एक cattle है आपका advice है और poetry दो खुद में है अभी बताया मैंने आपको यह exam में बहुत बार पूछे जाते हैं तो आप इनको ध्यान रखेंगा ठीक है देखें उम्मीद करता हूँ कि आपको यह questions अच्छे समझ में आ गया होगा ठीक है important question था मैंने आपको बोला poetry, scenery, cattle, advice यह कभी भी हो इनको हम बहुँचन नहीं बना सकते s या yes लगा करके हम इनको बहुँचन कभी भी नहीं बना सकते अगर किसी questions में बना रखा है तो समझे कि उसी पार्ट में error है ठीक है बढ़े आगे चलिए बढ़ते है question number 2 की ओर question number 2 हमसे कहता है that house is built of stones इसमें भी same question number 1 का फंड़ा apply होता है ठीक है इस टोन्स को भी हम कभी भी बहुँचन में नहीं लेखती हैं यह जो स्टॉन्स है हमने यह लगा रख दक है तो इस पार्ट में जो यह नहीं आता कभी भी ओ ठीक है तो यहां पर हम एस लगा करके इसको भाव अच्छा नहीं बनाएंगे ठीक है तो कौन से पार्ट में हमको मिल गया एर्र पार्ट सी में चलिए बच्छो आगे बढ़ते हैं ठीक हो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको विलकर नहीं पता है तो क्या सुआ छोटे-छोटे डूलiciones ये बेसिक रूलल है ये ब्यों को पार्ट से यार क्या होगा कौन सा एक लगए को एफ देख에 है अगर आप भूल गए तो कोई बात नहीं कुछ इस सब्सक्राइब करिए आपका जो रूल से हो रिवाइज होंगे नहीं बतार को बात नहीं नोट कर लेजिए याद कर लेजिए बहुत इसी हैं यह बेसिक रूल आपके अगर आपको एक्जाम करेक करना है ठीक है विद्ध रूल को जानने के बाद कि अपशने के चोड़ी चोड़ी से स्टेटमेंट दे रखे है कि इसमाल मुदे से संदेंटसे पार दिया उसको अगर आप बैंकिंग का देखिंगे मैं आपको दिखांग अगर वं। कोई को स्टूर्फ तो उसकी स्टेटमेंट बहुत लंबी होत लेगे एससी में ऐसा कुछ नहीं है बिल्कुल भी नहीं है ठीक है question no.3 He as well as question no.3 में हमसे कहता है He as well as you like to go ठीक है? कहाँ प्यार है? अगर error नहीं है तो part D को choose करेंगे हम लोग ठीक है? यह क्या है? यह भी बहुत basic questions है easy questions है देखो बच्चो लिखो not only but also as well as इन से पहले जो भी noun या प्रोणाम होगा उसके according verb use होगी as well as से पहले क्या है? हमारे पास है He ही क्या है? हमारे पास singular तो इसके according verb क्या use होगी यहाँ पर? यहाँ पर क्या होगा? यह जो like दे रखा है यहाँ पर singular है तो verb भी क्या होगी हाँ पर मारे पास में? singular होगी verb singular कैसे बनेगी? जब इसके साथ क्या हो जाएगा? as जुड जाएगा यहाँ पर क्या हैगा? like की जगे पर likes हो जाएगा बस तो error कहाँ था? part B में क्या बोलोगे आप? हम बोलेंगे he as well as you likes to go ठीक है? बताए मैंने आपको रूल नहीं की as well as ठीक है? या फिर हो not only या हो but also ठीक है? तो इस तरह से आप यूज करेंगे यहाँ इन से पहले जो भी subject लगा होगा अगर वो singular है तो singular अगर यहाँ पर अगर plural होता है बहुँ अच्छा होता है तो यहाँ पर simple like होता है ऐसा yes नहीं लगता ठीक है? कितना easy question था? enjoy करके पढ़िए बच्छो हरसा अपने उसे बनाए चली जो पढ़ रहे है सही बढ़ रहे है note कर रहे है इमानदारी से बढ़ रहे है देखो यह questions भी कितनी पर पूछा गया आप देखिए SSC के 2010 में पूछा गया तीन में पूछा गया 6 में पूछा गया और यह 2015 में पूछा गया SSC के एक्जाम में अब आप खुल लगा देखिए आईए कि यह कितने important questions है इसका rule कितने important है आपको याद करना चाहिए यह पिन नहीं देखिए question number 4 question number 4 देखिए again कितनी बार पूछा गया 3 बार पूछा गया 2010 में भी आया देखते हैं यह नहीं very soon I realized that he is at fault यह भी रूल काफी अच्छा रूल है ठीक है ना देखिए यहां पर क्या है इस वीडियो को सबसे बढ़े आपको पॉस कर लेजे जिसको अगर रूल पता है ना तो वो पिनीज आंसर निका दिया अपना अगर आपका रियल में राइट आंसर आता है और मेरे आमसर पे मैश करता है ना तो आपके ग्रामर के रूल में पकड़ बहुत अच्छी है आपका सेलक्षिन होने के संभावना 100% है ठीक है देखिए मैं आपको करता हूं कि लिए कि इसमें क्या होता है देखो अगर यहां पर क्या करता है तो जो भी सबॉरिनेट ट्रोस है ठीक है जो भी क्लाउज है यह पार्स में सबॉरिनेट तो उसको भी पास टैंस में रखना होता है ठीक है जैसे आपका में देख रहा हूं कि very soon I realized तो यहां पर क्या है यह past tense है realized मतलब ED हमको बताता है कि हम past की बात कर रहे हैं तो यह पूरा क्या हो गया principle clause हो गया हमरे पास सारा यहां तक अब उसके बाद क्या हो रहा है that that के बाद जो आ रहा है यह क्या आएगा हमारे पास में यह आएगा subordinate clause ठीक है एक rule होता है थोड़ा सा basic rule है यह भी अगर आप याद करेंगे तो आपको याद आ जाएगा ठीक है तो यहां पर क्या होता है यहां पर is है ना is तो अगर यह past में था तो हमको यह भी past में करना पड़ेगा is जो इस है इस की जब पर क्या आएगा यहां पर आएगा वास टीक है तो पाट सी में एरत हो गया अब हम बढ़ते है कुश्चन नंबर फाइव के वर कुश्चन नंबर फाइव ओ माई गॉड कितनी वर पुछा गया है 23 24 29 211 15 त्यार हो जै कि दें अनगे त्यार होना कि यह फिर तो जैश्चन होना प्रियान नहीं होना वाई सब यह दिखीए रूल लंबर फोरी इसमें प्लाई हो रहा है से माई टीचर सेट पास्ट डैट आगे बडैट आगे तूस्ट डैट डिसाइड कर रहा है यहां संग ठीक है दा अर्थ मूफ्स यह क्या है यह हमारा सबोर्डिनेट क्लोज है ठीक है इसमें बस एक अपवाद है एक एकस्पेशनल केस है यह यूनिवर्सल टूथ है ठीक है यह क्या है यह बात सच है तो जो बात सच होती है तो वहां पर यह रूल एप्लाई नहीं होगा कि आप इसको सिंपल वह पास्ट है तो यहां पर जो राइट अंसर होगा यह हमारा प्रजेंट सिंपल टैंस में यूज़ोगा सब ओरिनेट जो था पिछले वाड़े रूल में दोनों पास्ट पास्ट है लेकिन यहां पर क्या होगा और यूनिवर्सल टूथ है तर पहला पास्ट में रहेगा सेड़ है सेड रहेगा लेकिन सेकंड उसक्राइट डो जो होगा वो होगा हमारा present simple tense में तो यहां पर जो already है तो part d में जो हमारा होगा right answer होगा इसमें कोई भी error नहीं है ठीक है अब हम बढ़ते है question number 5 के ओर question number 6 2010 में पूछा गया 2013 में और 2015 में आया होगा है ठीक है यह rule भी एक्जाम में last six year में चार से पांच बार देखने को मिराय वच्चो ठीक है यह rule भी most important बन जाता है क्योंकि आपके आने वाले एक्जाम में यह देखे जाने किसे संभावना है ठीक है यहां क्या होता है जब हम दो नाउन को यूज करते हैं मतलब दो सेम नाउन को यूज करते हैं cities after cities मतलब city नाउन है फिर उसके बाद after लग गया दुबारा cities आ गया तो दो नाउन सेम रिपीट हो रहे है अगर questions में जा फिर मैं बोलू आपसे year after year result after result book after book exam after exam ठीक है इस तरह prepositions जो होती है after के बाद हम या पहले आए या बाद में ठीक है तो इसमें क्या होता है इसमें हम singular लिखते है ठीक है इसमें क्या होता है simple आप याद करिए चलो आप याद करिए पहले लिगर cities after cities से जो पहले आया है now ठीक है तो उसको हम लिखते है singular में city after city मतलब साधी के बाद मेरी बेहन ने बहुत सारी city को घूमा है ठीक है तो यहाँ पर क्या आएगा यह क्या होगा singular होगा cities after cities नहीं होता है city after city होता है after अगर आता है years after years नहीं होगा year after year होगा book after book होगा books after books नहीं होगा ठीक है आप याद रखेगा रूल को ध्यान से उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस रूल को लिख रहे होंगे ठीक है अब हम बढ़ते हैं question number 7 की ओर question number 7 2013 में पूछा गया और 2014 में पूछा गया ठीक है question number 7 में हम क्या कह रहा है देखो the cleanliness in Chandigarh is much higher than Agra इस sentence में हम Chandigarh की साफ सफाई के तुलना किस से कर रहे हैं आगरा से कर रहे हैं Chandigarh की साफ सफाई आगरा से कहीं ज्यादा है इस sentence का meaning होगा ये ठीक है कितना और लग रहा है बोलते समय कितना अजीब लग रहा है कि चंडigarh की साफ सफाई आगरा से कहीं ज्यादा है जबकि हमें बोलना चाहिए आगरा की साफ सफाई हुँ ठीक है यहां पे देखो राइस हमें बोलना चैनल कि रखो कि चंडigarh की साफ सब्साई आगरा की साफ सब्साई से ज्यादा है ये sentence सब्साई चंजर ऑग रहे direction इस दिया कि हमुआ आगरा से कहीं ज्यादा है और लग रहे हैं तो यहां पर क्या होगा दैन आगरा गल्थ होगा दैन इन आगरा होगा ठीक है देखो इन चंडी गड़ फ्लो में आ रहा है बोलते समय अच्छा लग रहा है ठीक है तो यहां पर भी दैन इन आगरा होगा तो कौन से पार्ट में एरर है पार्ट सी में हमारे पास एरर है ठीक है अब हम बढ़ते हैं question number 8 की होई question number 8 है हमसे देखे 3 बर पुशा गया exam में यह SSC के ठीक है यहां पर कह रहा है हमारे पास tea is more preferable मतलब जो ज्यादा मतलब लोग पसंद करते हैं to coffee in most parts of India. देखे क्या होता इस concept में जो base questions है concept basically कुछ questions है last five to six year पूछा गया है देखा गया है questions का यह पर हमारे स्वामने यह rule भी important होता है जिनको यह rule नहीं आता है वो इसको जरू write down कर लें देखो इंडिया के अधिकान्स भागों में tea को ज्यादा पसंद करा जाता है बजाए coffee के ठीक है यह इस कदर meaning हो गया आँ पर ठीक है और यहाँ पर क्या होता है जो prefer दे रखा है ठीक है तो यह क्या है comparative degree है इसके पहले more नहीं लगाते इसके पहले कभी यह more नहीं आता है यह rule है ठीक है अब आप सोच लिए कौन से पार्ट में error हो सकता है कि common सी बात है पार्ट ए में हमारे पास error होगा ठीक है तो इस तरह सा अपने देखा देखो question number 8 पे हम पहुंच गए बड़े अराम से हमने questions करें काफी comfortable तरीके से हमने questions सीखें आज कोई tension नहीं है रूल लिखे थे बढ़ते गया आगे ध्यान से इस वीडियो को finish होने के बाद में एक बार और watch करना ठीक है और अपने rules से इसको टैली करना और रात को सोने से पहले एक बार अपनी नौर बुक को अठा करके उसको revise करना ठीक है चलिए बढ़ते है question number 9 के और question number 9 हमसे कहता है कहने से पहले आप देखी कितनी पर पुशा गया थे जाम में चैटी तेरा में और चौदर में तीन बर पुशा गया है अब देखें आप देखें आप देखें आप देखें यहाँ the headmaster congratulated राजन फोर गैटिंग डा मैरिट इसकॉलर शिप कि देखें इसमें भी एक कुछ एक प्रूर है congratulations के बाद हम कभी भी प्री पोजिशन जो यह दी गई है कि फोर इसका यूज नहीं करते हम बोलेंगे राजन और इसी के तरह एप प्रूफ के बाद ऑफ आता हमेशा घ्रान लखेंगा यह रूल ठीक है डेप्राइब के बाद भी ओफ आता है लिए congratulations के साथ हमेशा हम लोग on का यूज करते हैं यह भी रूल है आप लिख लिए इसको तो यहां पर जारर है पार्ट बी में हमारे पास एरर होगी बढ़ते हैं question number 10 कि हो question number 10 जो पूचा गया SSC में इतनी बार पूचा गया आप देख लिए बार बार मैं नहीं बोलूंगा इसको ठीक है आप देख लिए गाराम से तो ABCD चार पड़ देगा है ABC थोड़ता statement length years की question number 10 में है all the employees have to abide in the hard and fast rule of the company देखी क्या होता है यहां पर hard and fast rule का मतलब होता है निश्चित definite ठीक है जैसे होता है कि हमको बड़े लोग अगर आते हैं हमारे सामने हमोन को नमकम को उन्हें नमस्ते करने चाहिए ठीक है यह क्या hard and fast rule है ठीक है अगर राष्ट्रिगान अगर हम सुन रहे हैं तो हमको अपनी seat से खड़ा हो जाना चाहिए उसके सम्मान में जैसे cinema धर में होता है तो यह सब रूल क्या होगा है hard and fast rule है अगर आप बाइक ड्राइब कर रहे हैं या गाड़ी होगा ठीक है अब आइट के बाद हम इनका यूज नहीं करते हैं यह आप यादर के बस रूल में लिख लीजिए अब बढ़ता हूं कोश्चन नंबर 11 के ओर इतनी बार यह एक्जाम में पूछा गया देख लीजिए आप बढ़ता हूं पढ़ता हूं इसको में आगे वन शुट्रेक्ट इस पैरेंट्स इन आल सरकम्स्टांसेज हर एक विक्ति को अपने पैरेंट्स का आधर सभी सिचुएशन में करना चाहिए ठीक है यह इसका मिनी हो गया तो यहां पर आप देखिए वन के बाद ठीक है यहां जो है पार्ट भी मेरर होगा इस पैरेंट्स की जगे पर वन साना चाहिए वन के बाद जो हम पॉजिसिव केस लेते हैं वन ही लेते हैं ठीक है वन ही लेते हैं अगर मैं यहां पर वन लगाता हूं तो का का सब्द नहीं आएगा ना तो यहां पर हमें क्या होता है का भी दो लगाना है तो यहां पर आए in all circumstances ऐसा बोलेंगे तो यह हमारा जो statement है वो right हो जाएगी तो अभी तो लेकिन यह wrong है part B ठीक है तो हम बढ़ते हैं आगे question number 12 की ओर ठीक है उम्मिद कर रहा हूं कि आपको यह सारे route समझ में आ रहे होंगे अगर समझ में आ रहे हैं तो please इसे like करिएगा देखे इसमें कहरा है if I had money देखे if suppose का मतलब क्या होता यदी ठीक है कलपना कर रहा है if I had money I would have bought this beautiful car मतलब यदी मेरे पास पैसा होता तो मैंने इस car को खरीद लिया होता तो अभी यह क्या है if लगते क्या हो गया यह unfulfill वाली condition है जो fulfill नहीं हो सकती है अभी वो बात कर रहा है कालपनिक बाते कर रहा है maximum student इसमें क्या है answer d लगा कर आते है क्या लगा कर आते है answer answer d लगा है हाँ है बात तो से ही कर रहा हो कोई गलती नहीं है लगा आगे बढ़ो चलो ठीक है लेकिन है के साथ wherever की these all you होगी का लिपकर को बता चुन नहीं को जिसरests मैंने बूला हड के बाद टर्थठ वर्ड़phen में एक ठीक है तो आप यह वर्डी थरट फोम है क्या है है आड के बाद वर्ब की third form यहां पर head ही आएगी यह जो head है आपका पहले वाले जो head है तो यह जो है यह helping verb ठीक है main work जो होगी वोगी verb की third वोगी head तो if I had फिर बोलेंगे दुबारत से हम लोग head money I would have bought this beautiful car तो यहां पर head head दो बार आएगा ठीक है तो इस तरह से हमने questions को करेंगे और जिनको rules बिल्कुल नहीं पता उनको इस question समझने में कटना ही हो सकती है वो गलत नहीं है कोई दिक्कत नहीं है मैंने अपने इस channel के अंदर एक लोसेंट grammar की जो book है मोटी वाले green color की उसके मैंने कुछ video बना करके upload कर रखे हैं आप उन सब को देख सकते हैं उसमें मैंने वही rules display करें वही rules समझाए हैं जो एक्जाम के लिए most important है ठीक है अगर आप चाहते हैं एक्जाम देना पढ़ करके तो उस वीडियो को देखिए उसके rules को समझिए और अपने notes बनाए ठीक है चलते हैं question number 13 कि देखिए question number 13 हमसे कहता है let's go to the beach and enjoy do we यह questions tag related questions है ठीक है तो इसमें क्या होता है इसमें statement को confirm करने के लिए एक question बुशे रहता है यह statement को है simple और इसको confirm कर रहा है do we लग्या question mark चलो बीच पर चलते हैं और enjoy करते हैं do we यह do we क्या है यह do we है question mark question tag ठीक है रूल कहता है यदि sentence let's go से start हो तो शेल वी लिखा जाएगा ना कि do we do we जब बनेगा जब sentence को present simple tense ठीक है negative में देता है तब यह हमने mock test third और fourth में आपको बताया था जिन बच्चन नहीं देखा वो देख लेंगे ठीक है statement negative में होता है तो question tag positive बनेगा statement negative में होता है अगर तो question tag positive में बनेगा अगर statement positive में है तो negative ठीक है minus press होगा ठीक है तो यहां पर जो error होगा तो वो error किसमे है हमारे पास में यहां पर question number sorry part number c में यहां लेकर जाएगा शेल भी ठीक है बढ़ते है question number 14 के और question number 14 में हमसे कहता है there is no there's possibilities of coming late उनके लेट आने की possibility नहीं है देखो possibility क्या होता है possibility होता है संभावना यह नाउन है नाउन से पहले हम there's कभी नहीं लगाते कि यह लगाते हैं क्या there यह questions भी SSC exam में 4-5 बर पूछा क्या आप देख रहे हैं ठीक है this is their house यह एक मकान है house पहले आएगा तो दिखकत नहीं है तब तो लगा सकते हैं हम दो देर ठीक है तब भी आस नहीं आएगा देखियो example दुबारा से आपको repeat करता हूं थोड़ा सा तबित कराब है तो उसके लिए माफी चाहूंगा आपसे मैं देखिया अगर मैं अपसे simple यह कहता हूं कि the house is there अगर देर से पहले अगर को simple noun आ रहा है तो हम देर्स लगा सकते हैं लेकिन आप possibilities बाद में आ रही है ना तो देर्स नहीं नहीं आ सकता तो यहां देखिये part a में इस तरह से हमका एरर मिल गया देखिये this is their house यह हमारा sentence राइट ही जाएगा ठीक है अगर हम बोलते है this is their house तो गलता है the house is there's right तो यहां पर फ्लादा part a में एरर होगा अब हम बढ़ते हैं question number 15 क्यों होगा इतनी बार एक्जाम में पूछा गया है in his old age a person is likely to get more week day by day देखो old age में व्यक्ति के दिन परतिय दिन कमजोर होने के संभावना होती है likely to का जो मतलब है यहां पर यह होती है संभावना ठीक है यहां जो एरर है actually seem error है ठीक है part seem error होगा more तब लगता है जब wobble sound दो से ज्यादा आ रहे हूं वोबल sound क्या होते है ए ए आई ओ यू more week यहां पर केवर ए आ रहा है ए ए ए एक ही वोबल आ रहा है तो more यहां पर नहीं लगेगा ठीक है मैं आपको बताता हूं rule exact क्या है देखो यहां पर वोबल पर डिपैंड करता है हमारा more ठीक है प्लस टू अगर वोबल होते हैं जैसे beautiful जैसे होता है beautiful ठीक है देखो beauty में यू दोनों वोबल आ रहे हैं ठीक है यू यू आ रहा है ना beautiful में यू दो वोबल आ रहे हैं तो ठीक है लग सकता है आपड़ी सत्塔 रहे हैं गार सब्सक्राइल सब्सक्राइब देखो रूग सब्सक्राइब ठीक है ना तो गैट वीकर हो जाएगा अगर आप लगाना चाहें मोर लगा सकते हैं लेकिन इस तरह से नहीं रखेंगे ठीक है इसके लिए थोड़ से ज्यादा रूल है तो इसको मैं अभी आपको के लिए नहीं करता हूंगा वीडियो के लाइन तो बढ़ जाएगी बच्छ ठीक है इसको मैं जाओंगा समझाने की अवशक्ता नहीं है आप लूसेंट का वीडियो देखिए वाला इसमें ग्रामर रूल दे रखे मैंने बड़े रामजयापको के लिए हो जाएंगे सारे रूल ठीक है बढ़ते हैं कुश्चन नंबर 16 के ओर तो यहां पर क्या हो रहा है यहां पर सिंपर इसमें सब्जक के साथ हैं पर सब्जक आएगा कब आएगा जब सेंटेंस में प्लाय सर्कमेंस्टांसी तो यहां पर इसमें गलत है मतब यह इधर आजाएगा और यह इधर पहुंच आएगा तो यहां पर इसमें गलत है ठीक है question number बढ़ते हैं 17 की ओर देखो क्या होते हैं इसमें इसमें question दिया है do you avoid to watch TV during exams ठीक है देखो कुछ words ऐसे होते हैं जिनके बाद हम ing लगाते हैं हमेशा ing यूज करते हैं ठीक है कुछ words मैं आपको बता देता हूं जैसे की जैसे होता है आप उसको note करिए एक होता है avoid जो दे रखा पहले से enjoy और practice इसके बाद ing form लगाते हैं ठीक है जैसे देखो tv से पहले एक और प्रेनों tv से पहले दा नहीं लगता बट रेडियो से पहले दा लगता है दा टीवी कभी नहीं होगा दा रेडियो राइट होगा तो इस ते भी बेसिक रूल होते हैं तो यहां पर क्या होगा part a में error होगा do you avoiding to watch यहां पर क्या होगा simple ing लगाईए ठीक है अब बटते है question number 18 के ओर question number 18 में कह रहा है I really do not know where have he and his friends अजे गोल since yesterday question number 18 में जो यह दे रखा इसने यहां पर वेर दे रखा नहीं या लगी जो वेर तो यहां पर he and his friends टीक है यह पूरा sentence इस have से पहले आदे आएगा have is sentence में लास्ट में आएगा टीक है तो यह sentence इस तरह से बनेगा देख अगर आप पड़ो इसको ध्यान से पड़ो I really don't know I really do not know where he and his friends फिर आएगा है तो यह जो sentence बोलने में आ रहा है यह से सही लगेगा बागी इसके लिए बेसिक रूल है बट बेसिक रूल है काफी चौड़ा रूल है इसके लिए तो यह लोग को समयाना पड़ेगा बट मैंने ये कोश्शन सुनके लिए या है जिनको वीडियो के दूल ऋर मइसार में पराइब रूल होगा वोगे पार्ट बी में यही एजिस अजय पहले आएगा और है यहां चाहेगा साइड में उसके बाद की स्टिट्मेंट बन जाएगी अगर आप इसको अटाम करा है अपने राइड आंसर निकाला तो आपने बहुत शितियारी कार रखे बच्छो वेरी गूड कोश्चन नमबर 19 heavy rain due to the heavy rains the ship drowned in the middle of the ocean no error देखें heavy rain की वजह से ship जो था वो क्या हो गया समंदर के बीच डूब गया देखें एक होता है ड्रॉन ड्रॉन का मतलब भी डूबना होता है और सिंक का मतलब भी क्या होता है डूबना होता है ठीक है अब लिखें रूल रूल है सिंक जो होता है वह नौन लीविंग बस्तों के लिए यूज होता है और ड्रॉन जो होता है वह लीविंग जो बस्तों उनके लिए होता है शिप में जान होती है, नहीं न, यह क्या, non living बस्तु, तो यहां पे क्या आएगा, यहां पे sink का use करा जाएगा, ना कि drawn का, ठीक है, तो यहां पे जो part B में error है, कितना प्यारा question था देखा बच्छो, है न, शिप के हमारी non living बस्तु है, तो यहां पे sunk होगा, यहां पे sunk लगे सब्सक्राइगा, B part में error था, बहुत ही basic basic knowledge देखा SSC में grammar के rule बोस्ता है, आप खुद देख रहे होंगे, और उम्मीद कर रहा होंगे, आप इस video को enjoy कर रहे होंगे, ध्यान से पढ़ रहे होंगे, आपका confidence बढ़ रहा होगा, दो तीन questions कुछ ऐसी थे, जो काफी typical थे, बट इंग्रिस grammar, जो book की जो मैंने rule अपने channel पर दे रखे होंगे, उसको एक बार जरूर देख रहे होंगे, ठीक है, उसके बाद आपको ये सारे rule काफी अच्छे जिक के लिए हो जाएंगे, ठीक है, बढ़ते है question number 20 की और, question number 20, last test video का questions, तो ये इतनी बर exam में पूशा गया है, ठीक है, it is nothing else than immodesty that leads to one's failure in life, विनर्मता ना होने की वज़े से आपको life में failure मृती है, nothing else के बाद बट लगाते हैं, तो यहां पर क्या है, part A में error है, ठीक है, तो बच्चों देखो, यहां पर हमने पूरे 20 questions फिनिस करें, concept के लिए ना हो तो अगेर इस वीडियो को देखिए, and share my video on YouTube with your friend, जो भी आपके friends है, उनको यह video please share जरू करिएगा, जो पढ़ने वाले friends है, जो फॉर्म भरा है, जो competition के त्यारी कर रहे है, तो इसमें कुछ rule मैंने थोड़े typical लिये थे, वो मैं accept करता हूँ, ठीक है, बड़ जो freezer है, तो उनको please मेरा वो video देखना बढ़ेगा, Lucent वाला, अगर time है तो देखिए कि serious नियारी करनी है आपको, और serious तरीके से exam में बैठना है तो उस video को देखिए, ठीक है, और यह हमने पूरे 20 questions finish कर रहे थे, इसमें जो rule आपको अच्छे लगें वो लिखी है, सारे rule काफे अच्छे थे, दो-तिर question को छोड़ करके, वो rule आपके लिए अभी अच्छे इस ल घंटे की वीडियो बन जाती, और वीडियो से लेण इं inhibि होती है तो बच्चे watch नहीं करते है, ए時 को घंटे की वीडियो, टाइम नहीं है छोड़ यह नहीं देखते हैं। तो वीडियो बनाते समय हर एक का ध्यान लगना पड़ता है हर चीज का लो सोचना पड़ता है वीडियो के लाइन्थ ना बढ़े बच्चे के ओ बना जाए जब बीच में क्लोस ना कर दे हमारी महनत की खराब ना हो जाए जब बच्चे परियास ही ना करें देखने का तो इसल सब्सक्राइब करिए अगर अपने लेके हो ठीक है चलिए लेता हूं आपसे अलवीदा अगर ये वीडियो को पसंद आयो तो अगें लाइक करना मत बूलिएगा सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं कर रहे तो ये चैनल आपकी बहुत हेल्प करने वाला आपके एक्जाम में और जो भी आपके रहे हो कमेंट बॉक्स में लिखके जिरूर भीजेगा और जो भी मेरी तरब से डिस्टरमेंस रही ठीक है उसके लिए मैं माफ अज़त मिलता हूं जल्देक नई वीडियो के साथ धन्यवाग